नमस्कार दोस्तों, आप सभी का THE VICTORY ADDA पे स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आपको पता है कि BSF_HEAD_CONSTABLE MINISTRIAL और ASI steno की भर्ती आ गई है, फॉर्म भी स्टार्ट हो गया और फॉर्म भरना भी स्टार्ट हो गया है, लोग भर भी रहे हैं, अप्लाई भी कर रहे हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि इसके syllabus के बारे में, क्योंकि पहला इसका रिटर्न ही होना है, कोई फिजिकल तो है नहीं, उसके बाद केवल शारीरिक मापजोख है। तो रिटर्न की तैयारी के लिए आपको syllabus को जानना बहुत ही जरूरी है। बिना syllabus के जानकारी के बिना आप किसी भी एग्जाम को क्लियर नहीं कर सकते। तो इस वीडियो में आपको ENGLISH का syllabus बताने वाला हूँ और पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं और किस किस टॉपिक को आपको तैयार करना है और कैसे तैयार करना है ये भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। Instagram पे नहीं फॉलो किया तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Telegram group से नहीं जुड़े उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लेना। तो चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको बोर्ड पे दिख रहा होगा, मैंने सारा syllabus आपको लिख रखा है और मैं एक एक करके आपको बताऊंगा कि कहाँ से कैसे पढ़ना है। ठीक है, ये तो देखिए ये syllabus इस टाइप का है कि ये ये चीजें पूछी जाएंगी, मगर ये चीजें आती कैसे हैं एग्जाम में वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला आपको दिख रहा होगा, देखिए मैं पहले बोलूंगा कि फोन को आप रोटेट करना, लैंडस्केप में कर लेना, क्योंकि इस तरह से आपको छोटा छोटा दिख रहा होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपको यहाँ लिखा होगा स्पॉट द एरर। ठीक है, स्पॉट द एरर का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए अब राम नाम है, अब इसमें राम आर गोइंग, ठीक है, अब इसमें पूछ लेगा कि इसमें गलती कहां पर है, एरर कहां पर है। इसको ए बांध देगा, इसको बी बना देगा और इसको सी बना देगा। अब बोलेगा किस पार्ट में, यहां पर डी में कर देगा नो एरर, ठीक है, नो एरर कर देगा। अब बोले किस पार्ट में गलती है, तो आपको पता है कि राम सिंगुलर है तो इसके साथ वर्ब भी सिंगुलर आनी चाहिए, तो यहाँ पर मतलब हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर आनी चाहिए, तो यहाँ पर आपके आर की जगह पे इज होगा। तो इस तरह से आपको फाइंड करना है। स्पॉट द एरर के लिए आपको पढ़ना क्या है, पहली बात तो स्पॉट द एरर के लिए आपको ग्रामर पूरा आना चाहिए। ग्रामर का पूरा, जैसे नाउन प्रोनाउन, आपको पार्ट ऑफ स्पीच पता होनी चाहिए। सब्जेक्ट और वर्ब का एग्रीमेंट क्या होता है, जैसे कि सब्जेक्ट अगर आपकी सिंगुलर है तो उसके साथ वर्ब कैसी आएगी, हेल्पिंग वर्ब कैसी आएगी, मेन वर्ब कैसा आएगा, सब कुछ आपको पता होना चाहिए। प्रीपोजिशन, कंजक्शन वगैरह, ये सब सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए अगर आपको स्पॉट द एरर करना है। बिना ग्रामर की जाने आप नहीं कर सकते। इसके लिए मैं बुक भी आपको सजेशन कर देता हूँ। आपको लूसेंट की बुक दिख रही होगी, आप लूसेंट की ये ENGLISH की बुक आप प्रीफर कर सकते हो। ये बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में दिया गया है इसमें, तो आप इस बुक, बुक को प्रेफर कर सकते हो। मैंने भी इसी से पढ़ाई की थी और मेरे पास और एडवांस की भी बुक थी, मगर इसकी बुक में कहूँगा कि ये थोड़ा बिगनर्स के लिए बहुत अच्छी है। एडवांस लेवल जैसे बैंक वगैरह की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए बुक अलग आती है, मगर बिगनर्स के लिए, छोटे मोटे एग्जाम के लिए आपके लिए ये बुक बहुत अच्छी है, तो इस बुक से आप पढ़ सकते हो। उसके बाद आता है fill in the blanks. Fill in the blanks जैसे कि आप, जैसे कि राम है, अब यहाँ पर राम गोइंग टू स्कूल, ठीक है। अब यहाँ फिल इन द ब्लैंक बोलेगा कि हाँ भरो, ऑप्शन दे देगा आपको ए बी सी डी करके, आर दे दिया, ठीक है, और बी दे दिया, इज दे दिया, ठीक है, और आपको सी दे दिया, हैज दे दिया, ठीक है, डी दे दिया, आपको कुछ भी दे दिया, हैव दे दिया, इस तरह से आपको ऑप्शन दे दिया। और आपको क्या करना है, इसे फील करना है। तो फिल इन द ब्लैंक्स के लिए भी आपको ग्रामर आना चाहिए। तो ग्रामर तो मेन है ही, ग्रामर के बिना आप कुछ कर भी नहीं सकते। तो मेन पोर्शन आप अगर तैयारी करो ना, तो पहले आप अपनी कोशिश करो कि इंग्लिश के ग्रामर के पोर्शन को आप कंप्लीट करो। जैसे कि पार्ट ऑफ स्पीच आपको पता होनी चाहिए, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पता होना चाहिए, प्रीपोजिशन क्या होता है, कंजक्शन क्या होता है, ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, आर्टिकल्स क्या होते हैं, डिटरमाइनर्स क्या होते हैं, सब कुछ आपको पता होना चाहिए, तभी आप इस तरह के क्वेश्चंस को कर सकोगे। नहीं तो नहीं पता कर पाओगे कि राम के साथ क्या आएगा, आपको नहीं समझ में आएगा। टेंस आपको आना चाहिए, ये सब चीजें अभी आनी चाहिए, सब कुछ आपको आना चाहिए। उसके बाद हम थर्ड नंबर की बात कर लें तो आपको लिखा हुआ है सिनोनाइम्स और होमोनाइम्स एंड एंटोनाइम्स, ठीक है। इस, ये सब भी, ये सब रटने वाली चीज है, ठीक है, इसको आपको रटना है। इसके लिए मैंने आपको बुक प्रेफर करूंगा कि एक ब्लैक, ब्लैक बुक आती है, उस ब्लैक बुक को आप प्रेफर कर सकते हो, उससे पढ़ सकते हो, उससे मैं भी याद करता हूँ। जब मैं एग्जाम दे रहा था तो मैं भी कभी कभी मुझे याद करना होता तो मैं उसी से याद करता हूँ। उसमें बहुत ही, मतलब क्या बोलेंगे इसको, बहुत ही अच्छे से अरेंज किया गया है। उसमें कोई भी चीज आगे पीछे नहीं है, सबके सेक्शन को डिवाइड किया गया है। तो आप इस बुक को पढ़ के भी कर सकते हो। ऊपर से हम Telegram Channel पर भी पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करते रहेंगे सिनोनिम्स एंटोनिम्स की, आप वहां से भी प्रेफर कर सकते हो। मगर ब्लैक बुक में आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, बाइलिंगुअल मिल जाएगा, उसकी हिंदी में भी मीनिंग मिल जाएगी, तो आप इस बुक को रिफर कर सकते हो, बहुत अच्छी बुक कहूंगा मैं। उसके बाद आपको फोर्थ नंबर है कि स्पेलिंग मिस स्पेल्ड वगैरह बताना है, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि मान लीजिए किसी की स्पेलिंग लिखना हो, ठीक है, अब इसकी स्पेलिंग गलत है कि सही है आपको पता करना है। जैसे कमेटी की स्पेलिंग है, कमेटी की स्पेलिंग गलत है कि गलत है कि सही है, तो इस तरह से आपको स्पेलिंग बतानी पड़ेगी। और उसमें चार ऑप्शन दिए रहेंगे, चारों में से आपको बताना पड़ेगा इसकी सही स्पेलिंग कौन सी है, गलत स्पेलिंग कौन सी है, ठीक है। उसके बाद पांचवें नंबर में आपको एडम फ्रेजेस पता है, एडम फ्रेजेस पता ही होगा। जैसे कि कुछ क्वेश्चंस आते हैं, एप्पल ऑफ डिस्कार्ड, ठीक है, झगड़े की जड़, ठीक है, इस तरह से आपको जो भी मुहावरे वगैरह है उस तरह से आते हैं। तो ये भी रटने वाली चीज है, ये भी आपको ब्लैक बुक में मिल जाएगी, मिस स्पेल्ड भी ब्लैक बुक में मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये आपको पता है वाक्यांश के लिए एक शब्द, ठीक है, तो यहां से आप ये भी ब्लैक बुक से मिल जाएगा आपको, वहां से पढ़ सकते हो आप। अब उसके बाद आता है improvement of sentence. Improvement of sentence बोल देगा आपको, जैसे कि मान लीजिए Ram are going to school, ठीक है। अब इसमें बोल देगा इसको इंप्रूव करना है, ठीक है, इसमें चेंजेस करने हैं, या देखो ये पहले तो ये गलत है, अब इसमें बोलेगा सेंटेंस इंप्रूवमेंट करना है, इसको चेंज करना है, ठीक है, या फिर बोल देगा कि इसकी कुछ मतलब स्पीच चेंज करो, कुछ भी चेंज करो। तो इस तरह से इंप्रूवमेंट के लिए सेंटेंस आते हैं। जैसे यह गलत है यहाँ पर, अब बोलेगा इसको इंप्रूव करो, चेंज करो, इसको सही करो। तो सेंटेंस इंप्रूवमेंट भी आपको ग्रामर आना चाहिए, इसके लिए भी आपको ग्रामर, टेंस वगैरह सब कुछ आना चाहिए। उसके बाद active voice, passive voice, direct indirect, ये आपको पता है, ये सिंपल होते हैं, इसके क्वेश्चन आते हैं और एग्जाम में ये बिल्कुल सही होते हैं, क्योंकि इसको हल करने का तरीका होता है कि इसमें ऑप्शन दिए रहते हैं, ठीक है, ऑप्शन दिए रहते हैं आपको, ऑप्शन में देख लो, ज्यादा कुछ करना रहता नहीं है एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस में, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में। फिर इसके बाद आता है nine number, shuffling of sentence parts and passage. जैसे कि अब जैसे राम दिया ना, अब मैं जैसे इसको सही कर देता हूँ, Ram is going to school, अगर मैं इसको सफल कर दूं, जैसे is going to school Ram, ठीक है, अब मैं इसको नंबर दे दूं एक, दो, तीन और चार, इस तरह करके नंबर दे दूं, ये सफल हो गया। अब सफल है मतलब कि आगे पीछे हो गया है। अब इसको अरेंज करना है, तो यही है सफलिंग ऑफ सेंटेंस दिया रहेगा, आप उसको अरेंज करना पड़ेगा। जैसे कि अगर देखा जाए तो पहले चार आएगा, फिर इसके बाद एक आएगा, फिर इसके बाद दो आएगा, फिर उसके बाद तीन आएगा। तो इस तरह से आपको सफल करके आपको सही अरेंज, अरेंज बताना है कि सही किस तरह आएगा। इसी तरह पैसेज भी आता है। पैसेज में क्या होता है कि पूरे पूरे सेंटेंस दे देता है। जैसे यहाँ पर एक एक वर्ड आपको दिख रहा होगा, वर्ड था, वहां पर आपको पूरा पूरा सेंटेंस दे देता है। क्लोज पैसेज की बात करें, एक पूरा पैसेज होगा, ठीक है, पूरा एक पैसेज होगा, इसको साफ कर देता हूं मैं। अगर उसकी बात करें close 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 passage की बात करें, क्लोज पैसेज में क्या होता है कि एक पूरा पूरा पैसेज दिया होता है, ठीक है। अब उसमें कुछ लिखा हुआ है और यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स है, फिर कुछ लिखा हुआ है, फिर फिल इन द ब्लैंक्स है, फिर मतलब पूरा पूरा एक पैसेज दिया होता है और आपको उसके बीच बीच में फिल करना रहता है, क्लोज पैसेज है। तो इसके बाद एक आता है कंप्रहेंशन, ठीक है, कंप्रहेंशन, इसमें क्या होता है, पूरा पूरा पैसेज दिया हुआ है और आपको उसमें से आंसर निकाल के पूछना है। ये मतलब क्वेश्चन पूछ लेगा, आप उसका आंसर बताना कि कौन सा सही होगा। तो इस तरह से पैसेज पढ़ के आपको उसके आंसर देने रहते हैं। तो ENGLISH का आप पोर्शन देखो तो आप मेरे हिसाब से दो बुक प्रीफर कर सकते हो। <clears throat> एक तो लूसेंट की मैंने आपको ENGLISH की बताई और एक आपको मैंने ब्लैक बुक बताई। ये दो बुक रिफर कर सकते हो। उसके बाद हम इसका प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड कराएंगे, पूरा पूरा प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करेंगे। आप प्रैक्टिस सेट से आप प्रैक्टिस करना, उसके बाद आपको ये पता चलेगा कि मुझे कितना अभी तक आया।
ठीक है। आप इंडिविजुअल भी प्रैक्टिस कर सकते हो, जैसे कि टेंस की टेंस की प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। अपने टेंस की प्रैक्टिस कर सकते हो बुक से बुक से प्रैक्टिस कर सकते हो। उसके बाद प्रैक्टिस सेट हम जब आपको प्रोवाइड करेंगे तो जितने भी बीस क्वेश्चन आने हैं इंग्लिश के, आप उसको प्रैक्टिस करोगे तो उसके बाद आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह से आपको पढ़ना है। ये दो, दो बुक ही बोलूंगा, ज्यादा कुछ पढ़ना नहीं है, उतना ज्यादा भी नहीं, थोड़ा बहुत आप कर सकते हो कि थोड़ा सा अगर आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है इंग्लिश में तो आप थोड़ा सा रीडिंग स्टार्ट कर दो। रीडिंग मतलब कि आप न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ सकते हो, ठीक है। न्यूज़पेपर से पढ़ने से क्या होता है कि थोड़ा सा आपको दिमाग में क्या होता है, इंग्लिश चलने लगती है, आप सोचने लगते हो इंग्लिश में, पढ़ने लगते हो। तो इससे क्या होता है कि एग्जाम में आपको फायदा मिलता है, क्लोज टेस्ट में, क्लोज पैसेज में और आपके कंप्रहेंशन में, यहाँ पर आपको फायदा मिलता है। और कुछ जगह आपको स्पॉटिंग एरर में भी फायदा मिलता है। तो आप क्या कर सकते हो कि इंडियन एक्सप्रेस, इंडियन एक्सप्रेस आपका न्यूज़पेपर है, आप उसको प्रीफर कर सकते हो। फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका मोबाइल में ऐप आता है, आप कुछ न्यूज़ वगैरह पढ़ा करो इसमें से। द हिंदू मैं रिफर नहीं करूंगा कि दो द हिंदू बहुत ही हाई लेवल का हो जाता है, उसमें वर्डिंग वगैरह काफी हाई होती है, तो उसको थोड़ा सा समझ पाना बहुत मुश्किल होता है बिगनर्स के लिए। तो आप इंडियन एक्सप्रेस को आप प्रीफर कर सकते हो, वहां से आप पढ़ो। इससे क्या होगा कि आपकी रीडिंग स्किल बढ़ेगी, आपकी मतलब पढ़ने की स्पीड स्पीड अच्छी बढ़ेगी, तो इससे आपके पैसेज अच्छे हो जाएंगे, क्लोज टेस्ट अच्छे हो जाएंगे, और आपके स्पॉटिंग एरर वगैरह, कुछ आपकी स्पेलिंग वगैरह भी मजबूत होगी, आपकी स्पेलिंग वगैरह भी आने लगेगी। तो इस तरह से आप इंग्लिश की तैयारी कर सकते हो। आप ITBP की तैयारी कर रहे हो, BSF की कर रहे हो, दिल्ली पुलिस की कर रहे हो, किसी की भी कर रहे हो, syllabus सेम ही है, syllabus में कोई भी अंतर नहीं है, सब कुछ सेम ही है। बस आपको करना क्या है, आपको थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है, और जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ उस तरह से पढ़ना है। अगर मैं अभी बताऊं, अगर आपको अभी तैयारी करनी है तो अभी आप अपना मैथ, ठीक है, मैथ और इंग्लिश लेकर तैयारी करना स्टार्ट कर दो। मैथ और इंग्लिश लेकर तैयारी करना स्टार्ट करोगे तो इससे ये रहेगा कि आपका मैथ कंप्लीट हो जाएगा और इंग्लिश कंप्लीट हो जाएगा, और इसकी आप जाके फिर आगे जाके प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है, प्रैक्टिस करते रहना। इस तरह से आप प्रैक्टिस करते करते आप इसको तैयार कर सकते हो। तो अगर आपको कोई भी अभी भी डाउट आ रहा है, वैसे मैंने सब कुछ बता दिया, बुक भी प्रीफर कर दी, आपको syllabus भी समझा दिया, कैसे पढ़ना है ये भी बता दे रहा हूँ। एंटोनिम सिनोनिम्स की मैंने वीडियो कुछ डाली हुई है, आप उसको पढ़ सकते हो, देख सकते हो। बाकी आगे भी मैं आपको syllabus कंप्लीट कराता रहूंगा, अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है तो मैं उसके बाद आपको सब कुछ syllabus भी कंप्लीट कराऊंगा। तो कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछना, या फिर मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो या इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। तो अभी के लिए लेते हैं अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना, और चैनल पर नए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस भी कर देना। तो अभी के लिए लेते हैं अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.